नमस्कार प्यारे साथियों, स्वागत है आप सभी का Gyanarth Academy के यूट्यूब चैनल पर। जैसा कि हम राजस्थान के ज्योग्राफी से रिलेटेड तथ्य जो है आपके सामने प्रस्तुत कर रहे थे, उसी क्रम में आज जो हम आपके लिए लेके आए हैं MCQ सीरीज में, वो आए हैं राजस्थान की जलवायु। देखिए, जलवायु ऐसा पार्ट है जहां से कोई ना कोई प्रश्न आपको देखने को मिलता ही है, चाहे आप किसी भी राजस्थान से संबंधित एग्जाम दे रहे हो जिसमें राजस्थान की ज्योग्राफी दी गई हो। अन्य टॉपिक हटा दिए जाते हैं, पर जलवायु ऐसा टॉपिक है जो रखा ही जाता है और इससे रिलेटेड प्रश्न जो है बिल्कुल फिक्स प्रश्न है जो आने वाले होते हैं, उनके बारे में हम चर्चा करेंगे। चलिए देख लेते हैं हम लोग। सबसे पहले बात कर लें कि इसमें जो प्रश्न दिया है वो ये वो ये दिया है कि राजस्थान में सूक्ष्मतम जिला कौन सा है। मतलब ये जो आपको चार जिले दिए गए हैं इसमें से सबसे सूक्ष्म जिला कौन सा है। मतलब अगर हम बात करें कौन कौन से जिले हैं, देखिए चारों ही सूक्ष्म जिले हैं, बट इनमें से सबसे ज्यादा सूक्ष्म कौन सा है। पहला है जोधपुर, फिर उसके बाद जैसलमेर, फिर बाड़मेर, फिर बीकानेर। चारों ही हमारे जो राजस्थान का सूक्ष्म प्रदेश है उसमें से आते हैं और चारों में जो सबसे ज्यादा सूक्ष्मतम है वो कौन सा है, जैसलमेर। आप सभी को पता है राजस्थान का सर्वाधिक सूक्ष्मतम जिला हमारा जैसलमेर है, क्योंकि यहाँ जो वर्षा है बहुत ही कम होती है और राजस्थान का सर्वाधिक शुष्क क्षेत्र जो है, जिसको हम सम के नाम से जानते हैं, बिल्कुल रेतीला मैदान है, बिल्कुल बालू के टीले ही टीले वहां मिलते हैं, वो भी कहाँ है, जैसलमेर में। तो इसका सही आंसर क्या हो गया, जैसलमेर। चलिए बात करते हैं अगले प्रश्न की ओर कि राजस्थान में वार्षिक वर्षा का औसत है। मतलब ये आपको चार रेंज दी गई है, इसमें आपको बताना है कि राजस्थान की जो वार्षिक वर्षा का औसत है वो कौन सा है। दिया है अड़तालीस पॉइंट बावन, फिर दिया है सत्तावन अट्ठा सत्तावन से लेकर अट्ठावन, फिर दिया है तिरसठ से सैंतालीस, अट्ठावन से बासठ। तो इसका जो सही आंसर है वो है सत्तावन से अट्ठावन। क्यों? क्योंकि राजस्थान की जो औसत वार्षिक वर्षा है वो सत्तावन पॉइंट इक्यावन सेंटीमीटर है। कितनी है? सत्तावन पॉइंट इक्यावन सेंटीमीटर। याद रखिएगा सत्तावन पॉइंट इक्यावन सेंटीमीटर कितनी है राजस्थान की औसत वार्षिक वर्षा है, इसलिए इस रेंज के अंदर आता है। बहुत ही अच्छा प्रश्न था, तो आपको एग्जैक्ट डेटा याद होना चाहिए तभी आप इसका अनुमान लगा सकते हैं। आप अगर कहेंगे कि पचपन से साठ के मध्य है तो सारे ही क्या है, पचपन से साठ के मध्य ही है, बट एग्जैक्ट डेटा क्या है, सत्तावन पॉइंट इक्यावन। ऐसे ही अगले प्रश्न में ये डेटा भी क्लियर हो जाएगा कि राजस्थान की औसत वार्षिक वर्षा होती है कितनी है, सत्तावन पॉइंट इक्यावन। याद रखिएगा सत्तावन इक्यावन, बिल्कुल ये याद रखना आपको, सत्तावन इक्यावन। चलिए बढ़ते हैं, और ये सारे जो क्वेश्चंस हैं मैं आपको बता रहा हूं किसी ना किसी एग्जाम में आए, जैसे ये कनिष्ठ वैज्ञानिक सहायक जो दो हज़ार उन्नीस में हुआ, फिर उसके बाद ये दो हज़ार बाईस और दो हज़ार ग्यारह दोनों ही स्कूल व्याख्याता एग्जाम के अंदर ये औसत वार्षिक वर्षा का पूछा गया है। फिर औसत वार्षिक वर्षा सत्तावन पॉइंट इक्यावन ये आपको जो है दो हज़ार तेरह में डबल ए ओ के एग्जाम हुआ था उसमें पूछा गया है। चलिए बढ़ते हैं आगे अगले प्रश्न की ओर कि राजस्थान की न्यूनतम दैनिक तापांतर कौन से महीनों में पाया जाता है। प्रश्न क्या है, न्यूनतम दैनिक तापांतर। ये ताप नहीं पूछ रहा है, ये पूछ रहा है ताप का अंतर। ताप का अंतर क्या हो गया, देखिए मान लीजिए एक कोई दिन है, ये पूरा दिन है, एक दिन के अंदर मान लीजिए एक बार तापमान चला जाता है पचास डिग्री पर, और उसी दिन रात्रि के अंदर जो तापमान है वो चला जाता है वो चला जाता है मान लीजिए 10 डिग्री, तो इनका तापमान का अंतर कितना हो गया, 40 डिग्री का अंतर हो गया। तो ये सर्वाधिक तापांतर क्या है, ये तापांतर, तो ये सर्वाधिक तापांतर कौन से स्थान पर या कौन से महीनों में पाया जाता है? तो अगर बात करें महीनों की तो देखिए तो हमारा जुलाई और अगस्त का महीना, कौन सा महीना, जुलाई और अगस्त का महीना है। ये ऐसा महीना है जहां पर सर्वाधिक तापांतर पाया जाता है। इसका मतलब ये हो गया कि दिन का तापमान तो अधिकतम रहता है और रात का तापमान न्यूनतम हो जाता है। कहाँ का, राजस्थान का। तो इसका सही आंसर क्या है, जुलाई व अगस्त। याद रखिएगा जुलाई व अगस्त। और अगर स्थान की बात कर लें आपको, तो स्थान में जैसे जैसे कि अगला प्रश्न हमारा यही है कि राजस्थान के डैश जिले में सबसे अधिक दैनिक तापांतर पाया जाता है, तो कहाँ पाया जाता है, जैसलमेर। कहाँ पाया जाता है, जैसलमेर। अब देखिए जैसलमेर में क्यों मिलता है, देखिए जैसलमेर जो है भौतिक विषमताओं का गढ़ माना जा सकता है, क्योंकि वहां देखिए एक्सट्रीम टेम्परेचर मिलता है, रात्रि में जो है बहुत न्यूनतम तापमान हो जाता है। उसके अतिरिक्त वहां पर आपको जो है रेतीले टीले पाए जाते हैं, उसके अतिरिक्त बालू का मुक्त प्रदेश भी वहीं पाया जाता है, उसके अतिरिक्त भूमिगत जल पट्टी भी आपको वहीं मिलेगी। उसके अतिरिक्त आप देखेंगे कि पवन ऊर्जा, सौर ऊर्जा से संबंधित जो कार्यक्रम है सर्वाधिक आपको जैसलमेर में मिलेंगे। तो जैसलमेर जो है तापमान, जलवायु या हम कहें जो भौतिक विषमताएं होती है उसका गढ़ कह सकते हैं हम लोग जैसलमेर को। और जैसलमेर में ही क्यों पाया जाता है इसकी चर्चा करें तो हम जब भूगोल का अध्ययन करते हैं तो हम ये कहते हैं कि जो जो स्थलीय भाग होता है, कौन सा भाग, स्थलीय भाग जो होता है वो जल की अपेक्षा, किसकी अपेक्षा, जल की अपेक्षा जल्द ठंडा और जल्द गर्म होता है। हम सभी को पता है कि जल जो है वो देर से ठंडा होता है, देर से ही गर्म होता है। इसी वजह से जो तटीय क्षेत्र है वहां तापमान कैसा पाया जाता है, सम पाया जाता है। इसका मतलब ये हुआ कि रात और दिन के तापमान में ज्यादा अंतर नहीं मिलेगा। पर अगर स्थलीय भाग की बात कर लें, अभी मैंने कहा जल क्या है, जैसलमेर क्या है, एक भौतिक विषमताओं का स्थल भाग है। तो जहां पर क्या मिलेगा आपको, यहां पर दिन के अंदर तो आपको तापमान मिलेगा अधिकतम, दिन में तापमान चला जाएगा 50 डिग्री सेंटीग्रेड, और वहीं आप रात्रि के अंदर महसूस करेंगे कि तापमान 10 डिग्री से भी कम हो चुका है। इसका मतलब क्या हो गया, इसका मतलब ये हो गया कि यहाँ पर ताप का अंतर वो अधिक पाया जाता है। क्यों पाया जाता है, क्योंकि स्थलीय भाग है, स्थल जल्दी ठंडा होता है, स्थल जल्दी गर्म होता है। दिन के समय में जो सूर्य की आने वाली जो हमारी लघु तरंग है उसके माध्यम से स्थल जो है वो बहुत जल्दी गर्म हो जाता है और अधिक तापमान ग्रहण करता है। और वही रात्रि के समय जो पार्थिव विकिरण होता है दीर्घ तरंगों के रूप में, उस पार्थिव विकिरण के कारण बहुत बहुत जल्दी ठंडा होता है और रात्रि का तापमान जो है वो 10 डिग्री या उससे भी कम चला जाता है कई बार। तो ये जो जैसलमेर है वहां पर इस प्रकार की विषमताएं पाई जाती है। चलिए बढ़ते हैं आगे।
राजस्थान का आर्द्र जिला कौन सा है? बहुत बढ़िया प्रश्न है कि इन चारों जिलों में से, हालांकि देखिए चारों ही जिले जो हैं वो आर्द्र प्रदेश के अंतर्गत आते हैं, पर इनमें सर्वाधिक आर्द्र कौन सा है? तो इनमें सर्वाधिक आर्द्र है हमारा कौन सा? झालावाड़। हम सभी ने पहले भी पढ़ा है कि झालावाड़ जो है वो सर्वाधिक आर्द्र जिला है। जिले की बात हो रही है, किसकी बात हो रही है? जिले की। तो जब जिले की बात हो तो कौन आ जाएगा? झालावाड़। और जब बात करेंगे हम स्थान की कि राजस्थान का सर्वाधिक आर्द्र स्थान कौन सा है, आर्द्र स्थान की बात कर लें तो वो कौन सा हमारा? वो है हमारा सिरोही का माउंट आबू। कौन सा? सिरोही का माउंट आबू। याद रखिएगा माउंट आबू जो है सर्वाधिक आर्द्र स्थान में आता है और झालावाड़ सर्वाधिक आर्द्र जिलों में आता है। एक प्रश्न बहुत अच्छा बनता है कि राजस्थान का दूसरा सर्वाधिक आर्द्र जिला कौन सा है? पहला तो सभी को याद है, अगर एग्जाम में पूछ ले आपसे कि दूसरा कौन सा है तो दूसरा कौन सा बताएंगे? दूसरा है हमारा बांसवाड़ा। कौन सा है? बांसवाड़ा। ये सेकंड है किसमें? आर्द्रता में, जिलों के माध्यम, जिलों के मामले में आर्द्रता में सेकंड कौन पड़ता है हमारा? बांसवाड़ा। अगर हम इसको छोटा सा देख लें मैप के माध्यम से कि राजस्थान को हम जो है जलवायु की दृष्टि से हम कहें आर्द्रता की दृष्टि से अगर बांटें तो उसमें कुल पांच प्रदेश होते हैं। कौन कौन से? सबसे पहले ये वाला जो पार्ट है इसको हम कहते हैं शुष्क प्रदेश। क्या कहते हैं? शुष्क प्रदेश। फिर उसके बाद हम बात कर लें तो ये वाला जो पार्ट है, ये वाला नागौर पाली सिरोही, सिरोही का जो पश्चिमी हिस्सा है जो जालोर से लगता हुआ है, उसको हम कहेंगे अर्ध शुष्क। फिर उसके बाद हम बात कर लेंगे तो ये हमारा हो जाएगा जो अजमेर भीलवाड़ा राजसमंद वाला है, ये हो जाएगा उपाद्र। फिर उसके बाद ये वाला जो पार्ट है ये भी इसमें उपाद्र में आता है। और फिर ये वाला जो पार्ट है, ये वाला पार्ट हम कहलाएंगे आर्द्र। और ये और ये वाला जो पार्ट है, ये जो दोनों पार्ट है इसको हम कहेंगे अति आर्द्र। तो याद रखिएगा पांच पार्टों में बांटते हैं। अति आर्द्र जिसमें बांसवाड़ा और डूंगरपुर का कुछ, प्रतापगढ़ का हिस्सा कुछ आता है, और उसके अलावा झालावाड़, कोटा, बारा ये है अति आर्द्र में आते हैं। फिर उसके बाद आर्द्र में आते हैं हमारे बूंदी, टोंक, भीलवाड़ा, चित्तौड़गढ़, उदयपुर आदि, सवाईमाधोपुर आदि। फिर उसके बाद उपाद्र में आते हैं हमारे अजमेर वाला हिस्सा, फिर अर्ध शुष्क में आता है और शुष्क प्रदेश में आता है। तो कुल मिलाकर हम पांच भागों में बांटते हैं। तो याद रखिएगा पांच भाग है हमारे उपाद्र और आर्द्र वाले। चलिए बढ़ते हैं आगे, अगले प्रश्न की ओर चर्चा करें कि राजस्थान में सर्वाधिक वर्षा किस स्थान पर होती है। अभी मैंने आपको बताया कहाँ होती है, माउंट आबू में। कहां पर होती है? माउंट आबू में। बिल्कुल माउंट आबू में होती है सर्वाधिक वर्षा। चलिए आगे बढ़ जाते हैं। आगे हम बात करें कि पुरवैयों से क्या तात्पर्य। बिल्कुल पुरवैया, देखिए कई बार फिल्मों के अंदर पुरवैयों का नाम आता है, गानों के अंदर पुरवैयों का नाम आता है। तो पुरवैया क्या होती है? पूर्व से चलने वाली हवा। देखिए हवाओं के हवाओं के मामले में ये बात याद रखिएगा कि हवा जिस दिशा से प्रारंभ होती है, मतलब जिस दिशा से उसका उत्थान होता है, जहां से वो उद्भव होती है, वहीं से उत्पत्ति जहां से होती है वहीं उस दिशा से उस, उस पवन का नाम रखा जाता है। जैसे कि पूर्व से आने वाली हवाओं को क्या कहते हैं? पूर्वैया कहते हैं। जो हवाएं पूर्व से आती है उसको क्या कहते हैं? पूर्वैया कहते हैं। याद रखिएगा। बात करते हैं ये जो है हमारे हमारे भारत के मानसून के संदर्भ में ये कही जाती है। ऐसे कहा, अभी जैसे प्रश्न जो है इससे क्या बनेगा कि पूर्वइयों से होने वाली सर्वाधिक वर्षा कौन प्राप्त करता है? तो हमारा जो झालावाड़ वाला हिस्सा है, या हम कहें जो दक्षिण के पठार पठार का जो राजस्थान के अंदर हिस्सा है जिसको हम हाड़ौती का पठार कहते हैं, वो सर्वाधिक इस पूर्वइयों से वर्षा प्राप्त करता है, मतलब पश्चिम बंगाल से आने वाली हवाओं से। चलिए बात करते हैं निम्नलिखित में से कौन से जिले का समूह सर्वाधिक औसत वार्षिक वर्षा प्राप्त करता है। बहुत अच्छा प्रश्न है कि सर्वाधिक वार्षिक वर्षा प्राप्त करने वाला समूह कौन सा है। तो अभी मैंने बात की थी आपको कि झालावाड़ तो प्रथम स्थान पर है और बांसवाड़ा द्वितीय स्थान पर है, तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? झालावाड़ और बांसवाड़ा। हालांकि उदयपुर में भी काफी अच्छी वर्षा होती है, बूंदी कोटा जो कि हाड़ौती का भाग है तो वहां पर भी वर्षा होती है, भरतपुर करौली में इनके संदर्भ में बहुत कम वर्षा होती है। चलिए बात करते हैं आगे कि राजस्थान में सर्दी की वर्षा क्या कराती है। बहुत अच्छा प्रश्न है, कई हजार बार पूछा गया होगा ये प्रश्न राजस्थान के एग्जामिनेशन में, इंडिया लेवल के एग्जामिनेशन में, कि राजस्थान में होने वाली सर्दियों की वर्षा को, शीत ऋतु में होने वाली वर्षा को, उत्तरी पूर्वी मानसून से होने वाली वर्षा को, पश्चिमी विक्षोभ से होने वाली वर्षा को, भूमध्य सागरीय वर्षा को, या हम कहें वेस्टर्न डिस्टर्बेंस जिसको हम बोलते हैं, उसके माध्यम से होने वाली वर्षा को क्या कहते हैं? उनको कहते हैं मावट। क्या कहते हैं? मावट। तो राजस्थान में जो सर्दियों में वर्षा होती है उसको हम मावट कहते हैं। अब बात करते हैं इसमें और वर्षा भी दी है, जैसे आम्र वर्षा दी गई है। तो तमिलनाडु वाले तट पर जब दक्षिणी पश्चिमी मानसून टकराता है तो वहां वहां जो आम है, या हम कहें आम की जो खेती है, उसको बहुत अच्छा फायदा मिलता है, इसीलिए इसको हम क्या कहते हैं? आम्र वर्षा कहते हैं। क्या कहते हैं? आम्र वर्षा। कौन सा? दक्षिणी पश्चिमी मानसून, जो हम भारत का मानसून पढ़ते हैं उसको हम दक्षिणी पश्चिमी मानसून के नाम से जानते हैं। फिर उसके बाद नॉर्वेस्टर और कालबैसाखी की बात कर लें, ये दोनों ही जो हमारा भारत का, भारत का कौन सा तट? पूर्वी तट, भारत का ये वाला जो तट है, ये जहां पश्चिम बंगाल है, उसके अलावा उड़ीसा है, तमिलनाडु है, तो ये वाला जो पार्ट है, इस वाले पार्ट के अंदर जो जो वर्षा होती है, कैसी वर्षा? चक्रवातीय वर्षा, जिसमें क्या चमकती है? बिजली चमकती है, जिसमें क्या हो? बिजली चमके, तेज हवाएं चलें, ऐसी वर्षा को हम क्या कहते हैं? काल बैसाखी। क्या कहते हैं? काल। इससे भयंकर नुकसान होता है उस एरिया में, इसलिए उसको क्या कहते हैं? काल बैसाखी के नाम से। और इन्हीं को हम नॉर्वेस्टर भी कहते हैं। क्या कहते हैं? नॉर्वेस्टर इनको भी कहा जाता है। तो ये रास्ता भारत के जो पूर्वी हिस्सा है, भारत का पूर्वी हिस्सा मतलब पूर्वोत्तर राज्य हो गया, पश्चिम बंगाल हो गया, तमिलनाडु हो गया, जो पूर्वी तट है यहाँ पर चलने वाली हवा को हम क्या कहते हैं? इसको हम कहते हैं नॉर्वेस्टर या काल बैसाखी। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ जाते हैं कि राजस्थान की निम्नलिखित में से कौन सी फसल मावट से लाभान्वित नहीं होती है। प्रश्न नहीं पढ़िएगा, नहीं होती है। हालांकि अगला प्रश्न जो है वो भी इसी प्रकार का है कि मावठ द्वारा लाभार्थी फसल नहीं है। दोनों ही जो है देखिए ये वीडियो मेंस 2022 में पूछा गया था, उसके अलावा स्कूल व्याख्याता 2020 में ये प्रश्न पूछा गया। तो देखिए गेहूं बिल्कुल होती है, चना बिल्कुल होती है, सरसों बिल्कुल, क्योंकि ये तीनों ही कैसी है, ये रबी की फसल है। कैसी है? रबी की, जो जो हम कब बोते हैं? हम बोते हैं सर्दियों में, और सर्दियों में कौन सी वर्षा होती है? मावठ होती है। तो निश्चित रूप से इन तीनों ही फसलों को क्या मिलता है, इससे फायदा मिलता है। और कपास जो है वो इसके अंतर्गत नहीं आती, तो इसका जो सही आंसर होगा वो कपास होगा। ऐसे ही इस वाले ऑप्शन में चना, गेहूं और सरसों तीनों है, तो निश्चित रूप से इन तीनों को फायदा होगा। और मूंगफली और मक्का इसके अंतर्गत नहीं आते हैं, तो इसका सही आंसर हो गया मूंगफली और मक्का। बहुत अच्छा प्रश्न है, याद रखिएगा, जलवायु से रिलेटेड प्रश्न में ये पूछे जाते रहे हैं। बात करते हैं राजस्थान में सर्दी की वर्षा को कहते हैं, अभी मैंने बताया क्या कहते हैं, मावठ। देखिए दोबारा पूछा गया 2018 में और 2020 में, दो एग्जामों में दोबारा पूछा गया यही वाला प्रश्न। बात करते हैं राजस्थान में सबसे अधिक गर्मी किस महीने में होती है, बहुत अच्छा प्रश्न है, पटवार 2011 में पूछा गया था। आप सभी को पता है कि राजस्थान जो है वो कर्क रेखा के उत्तर में, मतलब हमारे जो बांसवाड़ा डूंगरपुर वाला हिस्सा है वहां से हमारी कौन सी निकलती है, साढ़े तेईस डिग्री कर्क रेखा। और जब हम भूगोल पढ़ते हैं तब हम ये बताते हैं कि सूर्य से पड़ने, सूर्य की पड़ने वाली जो सीधी किरणें हैं वो कर्क रेखा से मकर रेखा के मध्य ही पड़ती है। तो हमारे यहाँ 21 जून को, कब? 21 जून को, जिस दिन हम क्या मना रहे हैं आजकल, क्या मना रहे हैं, योगा दिवस मना रहे हैं, उस 21 जून को कर्क रेखा पर सूर्य बिल्कुल सीधा चमकता है। इस वजह से सर्वाधिक जो गर्मी है वो इसी जून के महीने में, कौन से महीने में, जून के महीने में पड़ती है। तो याद रखिएगा जून के महीने में हमारे यहाँ सर्वाधिक गर्मी पड़ती है, क्योंकि सूर्य की किरणें उस कर्क रेखा पर, कहां पर, उस कर्क रेखा पर जो हमारे बांसवाड़ा और डूंगरपुर से गुजरता है, तो राजस्थान के बहुत नजदीक से गुजरता है, तो सर्वाधिक गर्मी कब पड़ेगी, जून के महीने में। इसीलिए जून के बाद हमारे यहाँ जो दक्षिणी पश्चिमी मानसून के रूप में जो समुद्र से आने वाली हवाएं हैं वो हमारे राजस्थान की ओर खिंचती है और यहाँ पर जून के बाद जुलाई के महीने में जो है वर्षा प्रारंभ हो जाती है। चलिए बढ़ते हैं आगे, अगले प्रश्न की ओर देख लें। अगला प्रश्न क्या है, तो अगला प्रश्न है कि सामान्यतः राजस्थान में कितने जलवायु प्रदेशों में विभाजित किया गया। अभी मैंने आपको बताया था पांच जलवायु प्रदेशों में विभाजित किया गया है, शुष्क, अर्धशुष्क, उपार्द्र, आर्द्र और अति आर्द्र, पांच प्रदेशों में विभाजित किया गया। बात करते हैं पश्चिमी रेतीले मैदान की सीमा पूर्व में निर्धारित होती है। बहुत अच्छा प्रश्न है, देखिए इसको आप जो है इस एग्जाम, इस प्रश्न को बिल्कुल हल्के में नहीं लेना कि सर इसमें क्या है कि 50 सेंटीमीटर, हम सबको पता है कि पश्चिमा रेत, पश्चिमा रेतीला मरुस्थल जो है वो 50 सेंटीमीटर के माध्यम से राजस्थान से अलग होता है। अगर हम इसको मानचित्र के माध्यम से देखें ये देखिए, ये हमारा मानचित्र रहा। अगर हम इसको मानचित्र के माध्यम से देखें तो देखिए यहां से गुजरती है हमारी 25 सेंटीमीटर वर्षा रेखा, जो किसको, जो अर्धशुष्क रेतीले मरुस्थल और पश्चिमी रेतीले मरुस्थल को अलग अलग करती है। और ये जो हमारी अरावली है इसके बिल्कुल समांतर गुजरती है हमारी 50 सेंटीमीटर रेखा। कौन सी? 50 सेंटीमीटर वर्षा रेखा। तो ये हमारे राजस्थान को दो भागों में विभाजित करती है। उसके अतिरिक्त ये हमारे राजस्थान के पश्चिमी रेतीले मरुस्थल और अन्य जो प्रदेश है उन दोनों को अलग करती है। तो कौन सी वाली? 50 सेंटीमीटर पर। एक एग्जाम में याद रखना, इसमें आपसे प्रश्न पूछेगा कि निम्न में से कौन सी रेखा जो है मिलीमीटर में आपको प्रश्न में लिखेगा और पूछेगा कि जो है राजस्थान को दो भागों में या राजस्थान के रेतीले मरुस्थल को अलग करती है। तो मिलीमीटर में देगा तो यहां पर क्या आ जाएगा? 500 मिलीमीटर आ जाएगा। याद रखिएगा, व्याख्याता भर्ती 2015 की जो वैकेंसी थी, जो 2017 में एग्जाम हुआ उसके अंदर 16 के अंदर जो एग्जाम हुआ, जुलाई 2016 में जो एग्जाम हुआ उसमें ये प्रश्न पूछा गया था, मिलीमीटर में पूछ ली गई थी। तो हम क्या करते हैं, ऑप्शन देखते हैं। ऑप्शन में 50 आपको जरूर मिलेगा, पर आप प्रश्न में ऊपर भी देखें कि वहां पर मिलीमीटर में पूछा है, सेंटीमीटर में पूछा है, किस में पूछा है। हो सकता है वो जो है अन्य किसी डिजिट में पूछे, तो याद रखिएगा किसमें, कि सेंटीमीटर में जो अगर बात करें तो वो हो जाएगी 50 सेंटीमीटर, मिलीमीटर में बात करें तो 500 मिलीमीटर। तो याद रखिएगा ये प्रश्न थोड़ा सा घुमा के पूछ सकता है क्योंकि बहुत इजी प्रश्नों में आता है। चलिए बढ़ते हैं अगले, और आज के लिए जो है हमारे जो प्रश्न है वो यहीं समाप्त होते हैं। फिर मिलेंगे कोपेन, थानवेट और जो हमारा ट्रिवार्था का वर्गीकरण है राजस्थान की जलवायु से संबंधित, वो हम अगली कक्षा में अलग से करवाएंगे क्योंकि वो अपने आप में एक बहुत बड़ा पोर्शन है, उसको समझना और उसके लिए थोड़ा समय आपको अधिक देना पड़ेगा, इसलिए हमने इस पोर्शन को अलग रखा है और कोपेन ट्रिवार्था को अलग रखा है। तो मिलते हैं अगली कक्षा में। अगर अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर करें। ये क्लासेस जो आप देख रहे हैं इसको अपने साथियों के साथ शेयर जरूर करें। आज के लिए इतना ही। जय हिंद साथियों।